नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं पनीर लबाबदार। दोस्तों इस सब्जी में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है ग्रेवी तैयार करना। जैसे आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया पनीर लबाबदार की ग्रेवी बहुत ही मस्त है दोस्तों। अगर आप इस तरीके से सब्जी और ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो आगे बने रहिए, बहुत ही बढ़िया दोस्तों मैं बताऊँगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ग्रेवी के लिए पेस्ट तैयार करेंगे। तो पेस्ट तैयार करने के लिए मैं यहाँ पर कढ़ाई ले लिया हूँ और कढ़ाई में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करूँगा। जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर जीरा ऐड करेंगे। तो जीरा मैं यहाँ पर आधा चम्मच लिया हूँ दोस्तों। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर तेज पत्ता ऐड करूँगा छोटे साइज के तीन। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर तीन टुकड़ा अदरक ऐड करूँगा। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर पाँच लहसुन की कली ऐड करूँगा। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर ऐड करेंगे आठ से दस काली मिर्च के दाने। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक चक्र फूल। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा दो हरी इलायची। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे जावित्री, एक ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर एक टुकड़ा दालचीनी ऐड कर देंगे और दो कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों दो चम्मच मैं यहाँ पर मूंगफली के दाने ऐड करूँगा। तो पहले मैं इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगा ताकि ये कढ़ाई से लगे नहीं। तो दो मिनट तक दोस्तों मैं इसको मिक्स किया हूँ। फिर उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक बड़ी प्याज लंबे स्लाइस में कट करके। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर दो टमाटर ऐड करूँगा कट करके। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आठ काजू लिया हूँ, ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे दोस्तों। तो दो से तीन मिनट तक दोस्तों आपको इस तरह मिक्स करना है और टमाटर बढ़िया तरह से सॉफ्ट हो जाएगा दोस्तों। जब आपका टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा तब हम यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे दोस्तों। जब ये ठंडा हो जाए तब हम दोस्तों यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे सब चीज़ को और फिर उसके बढ़िया से पेस्ट बना लेंगे दोस्तों। पेस्ट बनने के बाद दोस्तों अब हम पेस्ट को छानेंगे। तो छन्नी में दोस्तों पूरा पेस्ट हम ऐड कर देंगे दोस्तों और ऐड करने के बाद दोस्तों चम्मच से इसको बढ़िया तरह से छान लेंगे। पेस्ट को दोस्तों इस तरह छानने से बहुत ही बढ़िया दोस्तों आपकी ग्रेवी तैयार होती है। तो यहाँ पर हमारा पेस्ट अच्छी तरह से छन के रेडी हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ कितना बढ़िया हमारा यहाँ पर पेस्ट तैयार हो गया है। ये देखिए दोस्तों, तो पेस्ट को हम रख देंगे दोस्तों साइड में और अब हम यहाँ पर चलेंगे सब्जी बनाने के लिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर कढ़ाई लिया हूँ और कढ़ाई में हम दोस्तों यहाँ पर देसी घी ऐड करेंगे दो चम्मच। आप यहाँ पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। मैं यहाँ पर देसी घी से बना रहा हूँ दोस्तों इस सब्जी को। आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे और आधा चम्मच मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर दूँगा और आधा चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगा। इसके बाद दोस्तों आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर दूंगा और एक चम्मच दोस्तों मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर एक चम्मच कस्तूरी मेथी को हाथों से थोड़ा सा रगड़ दूंगा दोस्तों, बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आएगी। तो सब चीज़ को दोस्तों चम्मच से अच्छी तरह से पका लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया दोस्तों यहाँ पर दिखने लगा है दोस्तों मसालों का कलर। इसके बाद दोस्तों आधा चम्मच मैं यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर दूंगा और इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर देंगे दोस्तों। मिक्स करने के बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे पेस्ट जो हम छान करके रखे थे बाहर, उसको ऐड करेंगे। तो पेस्ट को ऐड करने के बाद दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद दोस्तों अब हमें इस पेस्ट को पकाना है दोस्तों। तो पकने के लिए मैं यहाँ पर इसको ढक देता हूँ दोस्तों पाँच मिनट के लिए और इसे बीच-बीच में आप इसको चेक भी करना है दोस्तों ताकि कढ़ाई से लगे नहीं। तो पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों। अब मैं यहाँ पर कैप को निकाल कर देखता हूँ। बहुत ही बढ़िया दोस्तों हमारा यहाँ पर पेस्ट जो है पक के रेडी हो गया है। जो भी मसाले हम ऐड किए हैं ना वो अच्छी तरह से पक गए हैं। और देखिए दोस्तों घी ऊपर आ गया है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है। अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगा दो चम्मच के करीब यहाँ पर मलाई। तो दूध की मलाई है दोस्तों और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे दोस्तों। मलाई को अच्छी तरह से दोस्तों मसालों के साथ मिक्स कर दिया हूँ और ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया दोस्तों इसका जो कलर है मसालों का ना बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर दूंगा। तो इस कटोरी में थोड़ा सा यहाँ पर मलाई लगा था तो इसी कटोरी में यहाँ पर एक कटोरी पानी ऐड कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर शाही पनीर ऐड कर दूंगा एक चम्मच। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर शाही पनीर मसाला ऐड कर दिया हूँ। इसके बाद दोस्तों स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद दोस्तों अब हम ग्रेवी को पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ग्रेवी आपकी पकनी चाहिए दोस्तों। तो मैं यहाँ पर दो मिनट तक ग्रेवी को पका लूँगा दोस्तों। तो ग्रेवी बहुत ही बढ़िया दोस्तों पक जाने के बाद अब बारी है यहाँ पर पनीर ऐड करने की। तो पनीर को दोस्तों मैं इतने लंबे लंबे यहाँ पर कट कर लिया हूँ। तो 300 ग्राम मैंने यहाँ पर पनीर लिया हूँ दोस्तों। तो पनीर को ऐड करने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे दोस्तों।
तो यहाँ पर हमारी पनीर मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है और अब हमें इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए दोस्तों पकने के लिए छोड़ देना है। तो पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों। अब हम यहाँ पर कैप को निकाल कर देखते हैं। बहुत ही बढ़िया दोस्तों यहाँ पर तैयार हो गई हमारी सब्जी। जैसे आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया दोस्तों सब्जी का जो कलर है और ग्रेवी भी बहुत ही शानदार है दोस्तों। तो ये हमारी तैयार हो गई है दोस्तों पनीर लबाबदार। ये देखिए कितना बढ़िया लबाबदार दोस्तों दिख रही है ना, बहुत ही टेस्टी। आई होप आपको ये पनीर लबाबदार की सब्जी का वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम ऐसा वीडियो लाते रहते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।